तो गाइज़ अगर आपके फ़ोन में जो BYJU'S एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन जो है ओपन नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो में गाइज़ मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिए गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो गाइज़ आपको अपने फ़ोन में जो सेटिंग है उसको ओपन करना है। यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन सॉरी आएगा, तो यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है बायजूस। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है लिखेंगे, बायजूस करके लिखना है आपको। और जैसे ही आप लिखेंगे तो दोस्तों आपके सॉरी मैं स्पेलिंग को भूल गया, तो सबसे पहले मैं देख लेता हूँ क्या है। हाँ, तो यहाँ पे आपको लिखना है बायजूस। जैसे ही आप लिखेंगे तो आपके सामने आएगा, तो उसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको स्टोरेज पे जानी है और इसका डाटा आपको क्लियर करना है। उसके बाद आपको जो है एक ऑप्शन आता है एप्लीकेशन परमिशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और सभी परमिशंस को आपको अलाउ कर लेनी है और बैक आना है। बैक आने के बाद आपको रेस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज पे क्लिक करना है और इसका जो वाईफाई और मोबाइल डाटा है दोनों को इनेबल कर लेनी है और ओके करना है। जिसके बाद गाइज़ आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।